Hello friends, welcome to Angel Academy, a helping hand in English. Friends, आज स्टैंडर्ड ट्वेल्थ के विस्टास बुक का चौथे चैप्टर का ये फाइनल वीडियो है और वो चैप्टर है theenemy. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा कि रिकैपिटुलेशन जब आप करेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि इससे पहले हमने ये जाना था कि जनरल ने सदाओ को ये प्रॉमिस किया था कि वो तीन एसेसिन्स भेजेगा और उसने उन एसेसिन्स का इंतज़ार भी किया कि वो आएँगे और उसको इस तरीके से मारेंगे कि ना तो स्टैब करेंगे कि हाँ ब्लीडिंग हो, ना, ना ही उसको जहर देंगे और ना ही उस पर उस तरीके का अटैक करेंगे, बिल्कुल भी नहीं। उन्होंने कहा था कि इनवर्ड ब्लीडिंग, वो कुछ ऐसा करेंगे कि वो इनवर्ड ब्लीडिंग होगी अंदर ही अंदर और उसकी बॉडी को भी गायब कर देंगे, किसी को कुछ पता भी नहीं चलेगा। और इसीलिए जनरल ने सदाओ से कहा था कि उसके गार्डन की तरफ का जो दरवाज़ा है वो खुला रखे, क्योंकि अब थोड़ी बहुत गर्मी भी आ गई है। और वो तीन दिन तक इंतज़ार भी किया डियर, लेकिन जब वो तीन दिन तक नहीं आया तो सदाओ ने एकदम फाइनल किया कि वो चौथे दिन इंतज़ार नहीं करने वाला है। और उसने जाके उस प्रिजनर से कहा कि अगर आप इतने ठीक हो चुके हो कि अगर मैं आपको एक बोट में कुछ खाना, कुछ पानी और कुछ you know कुछ ज़रूरी सामान अगर मैं रख दूं तो आप यहाँ से जा सकते हो उस आइलैंड पे जो ज़्यादा दूर नहीं है, पास में ही है और वहाँ पर कोई रहता नहीं है, इसलिए क्योंकि जब तूफ़ान आता है तो वो सबमर्ज हो जाता है, वो पूरा पानी से डूब जाता है। तो कहता है कि फ़िलहाल ऐसा तूफ़ान का मौसम नहीं, आप वहाँ पर जाकर रह सकते हो। कोरियन फिश बोट वहाँ से आए तो आप उसमें बैठ के जब आए तब आप जा सकते हो। बस जब तक आप वहाँ पर रहो तो बेहतर है कि आप ये शाम ढलने के बाद और रात होने से पहले एक बार इशारा करना अगर आप वहाँ पर हो और आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, और अगर आप वहाँ पर हो और आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है तो दो बार इशारा करना लाइट से, टॉर्च से, तो मैं आपको जो भी सामान होगा मैं भेज दूंगा। लेकिन रात में मतलब इशारा मत करना। और वहाँ पे कच्ची मछलियाँ मिलेंगी जिनको भून के खाने की कोशिश मत करना, तल के या बना के खाने की कोशिश मत करना, आप उन्हें कच्चे ही खाना, क्योंकि अगर आप आग जलाओगे तो पकड़े जाओगे। और प्रिजनर उससे कहता भी है कि क्या उसे करना पड़ेगा, और वो कहता है कि हाँ। और जाते समय उसे एक टॉर्च भी देता है जो कि हेजिटेट होता है, लेकिन फिर वो कहता है कि ठीक है आप ले जाओ। तो वो कहानी वहाँ पर ख़त्म हुई और अब कहानी स्विच हो रही है और अब, अब सदाओ अपने आप को किसके सामने पा रहा है, उसकी प्रेजेंस कहाँ पर है, जनरल के पास। देखिए, हाँ चाहिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। चलिए, you say the man escaped, the general asked faintly. General ने धीरी धीमी सी आवाज़ में पूछा कि क्या यू तुम कह रहे हो कि वो आदमी भाग गया, वो यंग प्रिजनर भाग गया। अब देखिए, सिर्फ इसने एक लाइन की डायलॉग डिलीवरी की है, एक लाइन सिर्फ उसने पूछा और अब उसके बारे में, सिचुएशन के बारे में बताया जा रहा है, उसकी कंडीशन के बारे में बताया जा रहा है। क्या बताया जा रहा है? He had been operated upon a week before an emergency operation to which Sadao had been called in the night.
मतलब एक हफ़्ते पहले he had been operated upon a week before एक हफ़्ते पहले उसे you know उसका ऑपरेशन किया गया एन इमरजेंसी ऑपरेशन ऑपरेशन कौन सा? एक आकस्मिक, बहुत ही ज़रूरत पड़ गई थी उस ऑपरेशन की। वो ऑपरेशन किया गया to which Sadao had been called in the night जिसके लिए सदाओ को रात में बुलाया गया। फॉर ट्वेल्व आवर्स बारह घंटों तक Sadao had not been sure Sadao बिल्कुल भी श्योर नहीं था the general would live बारह घंटे तक सदाओ को भी यकीन नहीं था कि जो जनरल है वो जीवित बचेंगे। The gall bladder was much involve और गॉल ब्लैडर बहुत बुरी तरीके से खराब हो गया था। मच इन्वॉल्व का मतलब वही है कि वो खराब हो गया था। तो गॉल ब्लैडर में प्रॉब्लम थी, यकीन नहीं था सदाओ को 12 घंटे तक कि वो जीवित रहेंगे और उसने ऑपरेशन एक हफ़्ते पहले किया था। Then the old man had begun to breathe deeply again अब ये होश में आ गए हैं। ओल्ड मैन वही जनरल हैं, उन्होंने गहरी सांस ली and again and deep again and to demand food और उन्होंने भोजन की डिमांड की, भूख लगी थी। Sadao had not been able to ask about the assassin ध्यान दीजिए, ऑपरेशन से उठे हैं, बड़ी मुश्किल से बोल पा रहे हैं, भूख लगी है। उस समय सदाओ इस कंडीशन में थे ही नहीं कि वो उन एसेसिन्स के बारे में पूछे। क्यों? So far as he knew they had never come क्योंकि उनको भी पता था कि वो एसेसिन्स आए ही नहीं थे। अगर आए होते तो उसके साथ कुछ होता, यंग प्रिजनर के साथ कुछ करते, लेकिन ऐसा तो था ही नहीं, क्योंकि यंग प्रिजनर को तो ये बेचारा खुद ही भगाया। The servants had return अब देखिए यहाँ पर अब जनरल की बात खत्म हो गई, अब यहाँ सर्वेंट्स की बात हो रही है। The servants had return servants वापस आ चुके थे and Yumi had clean the guest room thoroughly और यूमी ने पूरे गेस्ट रूम को अच्छे से साफ किया था and had burn sulphur in it और उसने उसमें सल्फर भी जलाया था to to get the white man smell out of it कि उस वाइट मैन का, उस अमेरिकन प्रिजनर का स्मेल उस कमरे से ख़त्म हो जाए। जैसे आप देखते हैं कि हम कमरे में वाइपर मारते हैं तो उसमें सल्फर जला, सल्फर कह रहे हैं, आ, कुछ आ, वो डालते हैं, केमिकल डालते हैं। आप हॉस्पिटल में भी जाइए तो लोग आते जाते हैं तो वहाँ भी बदबू आती है, तो वहाँ पर भी केमिकल डाला जाता है, तो वो उस तरीके की चीज़ें यूज़ होती है जिससे कि स्मेल ना आए। तो यहाँ पर भी सल्फर डाला है यमी ने घर को साफ करने के लिए। नो बडी सेड एनीथिंग, किसी ने कुछ भी नहीं कहा। Only the gardener was cross. Cross means anger, मतलब सिर्फ एक माली था जो गुस्से में था, because he had got behind with his chrysanthemums, क्योंकि वो सिर्फ पीछे रह गया था। Chrysanthemums is a kind of flower, तो उस फूल की बागवानी करने का समय गुजर चुका था और वो पीछे रह गया था, इसलिए वो थोड़ा सा गुस्सा था, क्योंकि वो तो उनके घर में था ही नहीं, तो आखिर बागवानी कैसे करता। But after a week Sadao felt the general was well, लेकिन एक हफ्ते के बाद सदाओ को महसूस हुआ कि जनरल ठीक हो गए थे। इनफ, इतने तो ठीक हो गए थे, to be spoken to about the prisoner, कि वो उनसे प्रिजनर के बारे में बात कर सके।
यस एक्सेलेंसी हाँ महाशय ही स्केप्ड वो भाग गया। सदाव now said अब सदाव ने कहा ही कफ्ड उसने कह तो दिया। उसने खासा भी ही कफ्ड मतलब उसने खासा सिग्निफाइंग ये सोचते हुए, ये बताते हुए that he had not said all might have said उसने ये सोचते हुए कि जो उसने कहा ना, शायद उसे कहना अगर उसने ना कहा होता। मतलब जो उसने कहा, ये सोचते हुए कि अगर उसने जनरल से ना कहा होता but was unwilling to disturb the general further लेकिन अब उसने ये डिसाइड किया था कि अब वो जनरल को और ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करेगा। But the old man opened his eyes suddenly लेकिन बूढ़े आदमी ने तुरंत अपनी आँखें खोली। The prisoner he said with some energy did I not promise you I would kill him for you कहा कि वो प्रिजनर उसने कहा, कुछ एनर्जी के साथ कहा, थोड़ी सी ताकत लगाई और उसने कहा, क्या मैं तुमसे वादा नहीं किया था कि मैं तुम्हारे लिए उस आदमी की हत्या करवा दूँगा, उसको मरवा दूँगा? ये जनरल कह रहे हैं। चलिए, आगे देखिए। You did excellency आपने कहा था महाशय। सदाव सेठ सदाव ने कहा well well the old man said in a tone of amusement बोला, ठीक है ठीक है, मैंने कहा था। बूढ़े आदमी ने एक सरप्राइजिंग टोन में कहा so I did but you see उसने कहा कि हाँ मैंने किया था बट लेकिन तुम देखो I was suffering a good deal मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। अब यहाँ पे ये अपना explanation दे रहे हैं सदाओ को कि मैं भूल गया था यार, अब देखो ऐसा नहीं है, मैं बहुत ज़्यादा परेशान था। The truth is जो सच ये है कि I thought of nothing but myself कि मैंने सिर्फ़ अपने बारे में सोचा। In short I forgot my promise to you और शॉर्ट में उन्होंने कहा कि देखो, मैं तुम्हारे, तुम्हें जो वादा किया था, मैं उस वादे को भूल गया। I wondered your excellency Sadao murmured Sadao ने कहा, सर, मैं सोच रहा था महाशय, इसी बारे में सोच रहा था कि आपने वादा किया था लेकिन किसी को भेजा नहीं। It was certainly very careless of me the general said अब जनरल यहाँ पे अपने फॉल्ट को एक्सेप्ट कर रहे हैं। जनरल ने कहा कि निश्चित रूप से ये मेरी लापरवाही है बट you understand लेकिन आप समझते हो it was not lack of patriotism ये लापरवाही ये नहीं बता सकती कि मैं आ, मेरे अंदर देशभक्ति की भावना की कमी है और डेरेलिक्शन ऑफ़ ड्यूटी या फिर मैं अपने कर्तव्यों का निर्वाह करने में पीछे हट रहा हूँ। He looked anxiously at his doctor उसने उत्सुकता से अपने डॉक्टर की तरफ़ देखा। If the matter should come out अगर ये बात बाहर आती है इस कंट्री में जापान में you would understand that wouldn't you तो तुम उस चीज़ को समझोगे। क्या तुम नहीं समझोगे? सर्टेनली your excellency उसने कहा, बिल्कुल महाशय, मैं समझूँगा। सदाव सेठ सदाव ने कहा। He suddenly comprehended that the general was in the palm of his hand और वो तुरंत समझ गया कि अब ये जनरल उसकी मुट्ठी में थे। And that as a consequence he himself was perfectly safe और उसके परिणाम अनुसार वो समझ गया था कि वो खुद भी एकदम सेफ़ था। I can swear to your loyalty देखिए अब यहाँ पे ना कैसे बटरिंग होती है, कैसे मस्का मार लगाया जाता है, मस्का मारा जाता है। देखो वैसे मार रहा है, कह रहा है कि अरे सर मैं तो आपकी वफादारी की कस्में खा सकता हूँ।
एक्सेलेंसी महाशय he said to the old general उसने बूढ़े जनरल को कहा and to your zeal against theenemy और मैं जानता हूँ आपके उस उत्साह को जो शत्रुओं के प्रति होता है, शत्रुओं के खिलाफ होता है, उस उत्साह को भी मैं जानता हूँ। You are a good man the general murmured and closed his eyes you will be rewarded उसने कहा कि तुम बहुत अच्छे आदमी हो सदाओ। उसने अपनी आँखें बंद की और उसने कहा कि तुम्हें इसका इनाम मिलेगा। But Sadao searching the spot of black in the twilighted sea that night देखिए, फिर से कहानी स्विच हुई और फिर ये अपने उस किनारे पर वेरेंडा के पास में आकर के उस जगह पे खड़े होके देख रहा है उस आइलैंड पे। कह रहा है कि लेकिन सदाओ जो था ना searching the spot of black in the twilighted sea that night कह रहा है कि उस धुंधली रात में ना समुद्र के किनारे मतलब वो उस लाइट उस अंधेरे में उस स्पॉट को ढूँढने की कोशिश कर रहा है, उस इशारे को ढूँढने की कोशिश कर रहा है हैड his reward क्योंकि वही उसका रिवार्ड था। मतलब उसका रिवार्ड क्या था? उसका इनाम तो ये था कि उसने उस जापानीज की जान बचा ली थी और वो खुद भी बच गया था। There was no prick of light in the dusk dusk देखिए डॉन सुबह का समय, कब? मतलब कि सूरज उगने से पहले और अंधेरा खत्म होने के बाद। वो डॉन हो गया। डस्क शाम होने के बाद और अंधेरा होने से पहले। तो डस्क मतलब शाम में उसने कोई भी मतलब कि लाइट नहीं देखी। No one was no one was on the island island पर कोई भी नहीं था। His prisoner was gone उसका प्रिजनर चला गया था। सेफ़ डाउटलेस एकदम सुरक्षित, निस्संदेह for he had warned him to wait only for a Korean fishing boat क्योंकि वो उसको उसको चेतावनी दी थी सदाव ने उस प्रिजनर को कि तुम्हें सिर्फ़ कोरियन फिशिंग बोट का इंतज़ार करना है, जैसे ही वो आएगा उसमें बैठकर।